नमस्कार साथियो आज हम आपके लिए लेकर चलते हैं महराज गंगाधर राओ की छत्री इस शत्रुभुजाकार छत्री शमाधी का निर्माण महारानी लक्ष्मी बाई द्वारा 1853 इस भी में अपने पती राजा गंगाधर राओ के निधन के बाद उनकी इस मिर्थी में कराया गया था राजा की शमाधी उची चहर दीबारी के मद्ध उध्यान में इस्थित है इसके दो प्रवेश द्वार हैं एक पूर्वी प्रवेश द्वार तथा दूसर्या दक्षडी प्रवेश द्वार दक्षणी द्वार मुख प्रिवेश द्वार है शमादी एक बरादरी के रूब में एक चौकोर चबूत्रे के ऊपर बनाई गई है जिसके चारों और तीन महराव यक्त भवन द्वार प्रेश्तर इस्तम्मो पर अब लंबित है जिसके ऊपर शपाट छथ है दीवारों का उपरी भाग बिभिन आकिर्थियों से सुसजित है इसे चूने के मशाले से पलस्तर किया गया है तथा गचकारी शेबनी बिभिन आकिर्थियों से सुसजित भी किया गया है पुर्वी दिशा के एक पट में एक चित्र का आउशेश है जिसमें शम्बाउता महराज गंगाधर राव को ही दरसाया गया है आपको यह महराज गंगाधर राव की छत्री कैसी लगी पिलिज इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमें कमेंट करना ना भूलें थाक्त सा इस वीडियो करें अचली आपके अधियो को माता है